मॉर्निंग डियर मॉडर्न स्टार्स कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को निरंतर रूप से कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम Final Examination के लिए संस्कृत का Revision Work स्टार्ट करेंगे। सो, आप सभी अपनी संस्कृत की पुस्तक एवं पुस्तिकाओं को निकाल लें। पहला रिवीजन है बेटा आपका, निम्नलिखित सर्वनाम शब्दों के हिंदी शब्द लिखिए, ठीक है? ये मैंने आपको संस्कृत की पुस्तक से पाठ सात से दिया हुआ है। आपको पता होना चाहिए बच्चों कि आपका संस्कृत में पाठ सात से लेकर के पाठ तेरह तक आएगा Final Examination में, और साथ ही साथ धातु रूप और शब्द रूप महीनों के नाम भी आएँगे। सो, पहला रिवीजन है आपका निम्नलिखित सर्वनाम शब्दों के हिंदी लिखिए। ये आपको बेटा पार्ट सात में पेज नंबर थर्टी थ्री पे मिल जाएगा। अगर आपका मन हो तो आप बुक में ही भी फिल करके रिवीजन वन उस पर डाल सकते हैं। पेज नंबर थर्टी थ्री पर ये है, ठीक है। सो, पहला है आपका अयम मतलब यह, एते मतलब ये दो, अमु मतलब वे दो, अमूनि मतलब वे सब, ते वे दो, इमे ये दो, इमु अमुह वे सब, ताह वे सब, इनाम इनान ये सब और तानी वे सब। ये आपके कुछ संस्कृत सर्वनाम शब्द थे जिनको आपको हिंदी में लिखना था। सो होपफुली आपको ये पेज नंबर थर्टी थ्री पे मिल गया होगा और आप इसको फिल कर सकते हैं और रिवीजन वन डाल के लर्न भी कर सकते हैं। रिवीजन टू के लिए बच्चों मैंने आपको पहले ही बताया है महीनों के नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। सो, आपको संस्कृत में बारहों महीनों के नाम याद करने हैं तथा इनकी लिख करके आपको प्रैक्टिस करनी है। कौन कौन से हैं ये बारह महीने, आइए देख लेते हैं। चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ, फागुन। तो ये आपके संस्कृत के बारह महीने हैं जिनको आपको लिखना है और याद करना है। नेक्स्ट रिवीजन थ्री में आपको दो चीज़ें करनी है। पहला है आपका पांच पशुओं के नाम लिखने हैं, ठीक है, और गिनतियाँ लिखनी हैं। तो पांच पशुओं के नाम में मैंने आपको बानरह, गजह, सिंह, अजह, धेनु यानी कि बंदर, हाथी, शेर, गाय, बकरी इतना लिखवाया है। अगर आपका मन हो तो आपको जो इजी लगे वो बुक से देख करके लर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका एक से पाँच तक गिनती लिखिए। एकम, द्वे, त्रीणि, चत्वारि, पंच। ये एक से पाँच तक की आपकी गिनतियां हैं जिन्हें आपको याद करना है।
और अपनी कॉपी में राइट करना है। रिवीजन फोर में बेटा मैंने आपको करवाया हुआ है निम्नलिखित पंक्षियों के हिंदी में नाम लिखिए। आपको संस्कृत लिखा हुआ मिलेगा पेपर में मे बी और आपको अगर ये क्वेश्चन आता है तो आपको संस्कृत लिखा हुआ मिलेगा, आपको हिंदी में उनके नाम लिखने होंगे। तो पहला है आपका शुकः, काकः, मयूरः, बकः, सारसः, हंसः, गिद्धः और वर्तिका। तो सुकः मतलब होता है तोता, काकः मतलब होता है कौवा, मयूरः मतलब होता है मोर, वकः मतलब होता है बगुला, सारसः मतलब सारस, हंसः मतलब हंस, गिद्धः मतलब गिद्ध और वर्तिका मतलब बतख। तो ये आपको आठ पंछियों के नाम संस्कृत और हिंदी में याद करने हैं। नेक्स्ट रिवीजन फाइव में आपको संस्कृत लिखा हुआ होगा, हिंदी अनुवाद करना होगा इस पैराग्राफ का। ये पैराग्राफ बेटा आपको चैप्टर सेवन में पेज नंबर थर्टी वन पे मिल जाएगा। ठीक है, पेज नंबर थर्टी वन पे ये पैराग्राफ आपका है। एषा का अस्ति, यह कौन है? सा का अस्ति, वह कौन है? एषा मच्छिका अस्ति, यह मक्खी है। सा मच्छिका अस्ति, वह मक्खी है। मच्छिका किम करोति, मक्षिका क्या मक्खी क्या करती है? मच्छिका उड्डयन्ति, मच्छी मक्षी मच्छी उड़ती है। सो होपफुली आपको इसका संस्कृत लिख करके अनुवाद याद करना है और आप इसे Revision Work को कॉपी में करेंगे। नेक्स्ट रिवीजन सिक्स में बेटा आपको यहाँ पे गिवन है, ये आपका चैप्टर एट से है। चैप्टर एट में जो आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिए होंगे पेज नंबर थर्टी सिक्स पे, इनको आपको अपनी कॉपी में राइट करना है एंड then आप इसे लर्न करेंगे। सो ये रिवीजन आपको अपनी कॉपी में करना है। कैसे लिखेंगे मैं आपको बता रही हूँ। त्वम नृत्यसि, ठीक है, नृत्य नृत्यसि नृत्यतः, तो त्वम लगा हुआ है तो पहला धातु है, पहला एक वचन है तो इसके लिए हम लगाएंगे नृत्यसि, सी लगाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका पठत। पठत मतलब द्वितीय पुरुष है, द्वितीय वचन है तो द्वितीय वचन के साथ हम द्वितीय पुरुष लगाएंगे, यानी कि युवा यूयम, ठीक है, क्या लगाएंगे? यूयम। तीसरा है आपका यूयाम भोजनम, भोजनम युवाम मतलब द्वितीय पुरुष, तो पछत द्वितीय धातु भी लगेगी। देन उसके बाद में है यूयम, यूयम के साथ क्रीडतः, क्रीडसी आपका जो है ये पठती आपका जो है ये क्या हो जाएगा, एक वचन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे आपको हम यूयम मतलब होता है हम, हम सब, तो इसके साथ सब है तो सबके साथ में बहुवचन का ही प्रयोग होगा। नृत्यथ, युवाम नृत्यथ मतलब वे दो नाचते हैं, ठीक है, दो हैं तो नृत्यथ।
देन है आपका त्वम। त्वम के साथ में क्या लगेगा? पठसी मतलब तुम पढ़ते हो। आइए एक बार फिर से देख लेते हैं आपको किस किस ब्लैंक्स में क्या भरना है। पहले में आपको नृत्यसी, दूसरे में यूयाम, तीसरे में पछतत, चौथे में क्रीडत, फिर उसके बाद में युवाम, देन पठत। सो होपफुली आपको पठसी। सो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। देन अब हम बात करते हैं अपने रिवीजन सेवन की। तो बेटा रिवीजन सेवन मैंने आपको चैप्टर नाइन से गिवन है। चैप्टर नाइन का संस्कृत अनुवाद आपको करना होगा। जैसे कि आपको लिखा हुआ होगा, मैं पढ़ता हूँ, तो आपको लिखना होगा अहम पठामि। मैं कूदता हूँ, अहम कूद्यामि। मैं दौड़ता हूँ, अहम धावासी। ठीक है, इसी तरीके से हम दो पढ़ते हैं, आवाम पठावह। हम दो कूदते हैं, आवाम कूद्वावह। हम दो दौड़ते हैं, आवाम धावावह। हम सब पढ़ते हैं, आवाम पठामह। हम सब कूदते हैं, आवाम कुद्रामह। हम सब दौड़ते हैं, आवाम धावामह। तो ये आपको संस्कृत में, हिंदी में दिए होंगे, आपको इनको संस्कृत में अनुवाद करना होगा। सो होपफुली आपको रिवीजन वन से सेवन तक समझ में आया होगा बेटा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। रिवीजन वन में आपको सर्वनाम शब्द की हिंदी करनी है। रिवीजन टू में आपको महीनों के नाम याद करने हैं। रिवीजन थ्री में आपको पशुओं तथा गिनतियों के नाम संस्कृत में याद करने हैं। रिवीजन फोर में आपको पंछियों के नाम याद करने हैं। रिवीजन फाइव में आपको हिंदी अनुवाद करना है। रिवीजन सिक्स में आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है और रिवीजन सेवन में आपको संस्कृत अनुवाद करना है। सो होपफुली आपको समझ में आया होगा कि आपको किस रिवीजन में क्या करना है। आप इसे कॉपी में लिख करके अपने क्लास ग्रुप में पिक्चर्स सेंड करेंगे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.